ये सभी धर्म के लोगों के लिए कानून बना है, न कि एक धर्म के लिए कानून बना है। विपक्ष जो बात कह रहा है कि खाली ये मुसलमान के लिए, खाली मुसलमान करता है, कहीं रजिस्ट्री है कहाँ दिखाएंगे वो लोग? बीजेपी दुश्मन है मुसलमानों की, आप हितैषी हो, लेकिन आप लोगों की सरकार में दंगे क्यों होते थे? भाजपा एक ऐसी पार्टी है कि सपा, कांग्रेस, बसपा को आईना दिखा दिया कि देखो मेरे राज में मुसलमान के इक्यावन बेटे आईएएस कंप्लीट किए हैं।
उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध विधेयक 2024 सदन में पारित हो गया। इस पर बात करते हुए उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री ओमप्रकाश राजभर ने कहा कि कानून में जो संशोधन और सुधार हो रहा है उसके पीछे यह मकसद है कि और कड़ाई से नियम लागू हो और इस तरह की चीजें ना हो। विपक्ष जो कह रहा है कि यह सिर्फ मुसलमानों के लिए है, यह कानून सभी धर्मों के लोगों के लिए बनाया गया है, सिर्फ एक धर्म के लिए नहीं। वे इसका विरोध सिर्फ इसलिए करते हैं ताकि मुसलमान उनका गुलाम बना रहे और उन्हें वोट देता रहे, वे सरकार बनाते रहे और मुसलमानों को धोखा देते रहे। वहीं ओपी राजभर ने आगे क्या कुछ कहा, देखे वीडियो।
कानून में संशोधन हो रहा है, सुधार हो रहा है, उसके पीछे मकसद है कि और कड़ाई से उसमें नियम लागू किए जाएं ताकि लोगों को भय हो, इस तरह की बातें न आवे। और विपक्ष जो बात कह रहा है कि खाली ये मुसलमान के लिए, खाली मुसलमान करता है, कहीं रजिस्ट्री है कहाँ दिखाएंगे वो लोग? ये सभी धर्म के लोगों के लिए कानून बना है, न कि एक धर्म के लिए कानून बना है। ये सभी धर्म के लिए है। वो सिर्फ गुमराह इस नाते करते हैं कि मुसलमान उनका गुलाम बना रहे, उनको वोट देता रहे, वो सरकार बनाते रहें, वो मुसलमानों को धोखा देते रहें। मुझे तो ताज्जुब हुआ कि समाजवादी पार्टी का एक विधायक सवाल किया मदरसा आधुनिकीकरण को लेके। हम तो यही नहीं समझ पा रहे हैं, विभाग जब से मिला तब से अध्ययन कर रहा हूं। यूपी बोर्ड है, सीबीएसई बोर्ड है, तमाम यूनिवर्सिटियां खुली हैं। बीजेपी दुश्मन है, जैसा कि सपा, बसपा, कांग्रेस के लोग कहते हैं कि बीजेपी मुसल-, मुसलमानों की दुश्मन है। तो पिछले चार बार सरकार सपा की, चार बार बसपा की, पचास साल कांग्रेस की, इन लोगों ने चार गो यूनिवर्सिटी क्यों नहीं खोल दिया? यूनिवर्सिटी खोल करके मदरसा बोर्ड को वहीं से अटैच कर दिया होता। जो उनकी नियमावली थी, जो दिक्कत थी, उसमें संशोधन कर देते तो आज ये दिक्कत नहीं होती।
मुसलमान बेहतरी की तरफ न जाए, शिक्षा उसको न मिले, इसके लिए सपा बसपा कांग्रेस के लोग प्रयासरत करते रहते हैं कि ये अशिक्षित रहेगा तो बीजेपी के खिलाफ भड़का के हम वोट लेंगे, वोट लेके अपना आनंद करेंगे। हम तो सपा बसपा कांग्रेस से पूछना चाहते हैं, आपके भी माध्यम से बार बार पूछता हूं, बीजेपी दुश्मन है मुसलमानों की, आप हितैषी हो, लेकिन आप लोगों की सरकार में दंगे क्यों होते थे? योगी जी के राज में एक भी दंगे नहीं हुए, कहीं कर्फ्यू नहीं लगा। इसमें मुसलमान का भी हित है ना, खाली हिंदुओं का हित है, सभी धर्मों का हित है ना। ये नहीं देख रहे हैं, उनकी सरकारों में दंगे होते थे, तंग होता था हिंदू मुसलमान सब लोग तंग होते थे, ये उनको नहीं दिखाई देता है। खाली ये एक दिमाग में लोगों को है कि भाजपा खा जाएगी। भाजपा एक ऐसी पार्टी है कि सपा कांग्रेस बसपा को आईना दिखा दिया कि देखो मेरे राज में मुसलमान के इक्यावन बेटे आईएएस कंप्लीट किए हैं। देश की राजनीति में पहली बार ऐसा हुआ है। ये उनको नहीं दिखाई दे रहा है कि भाजपा क्या कर रही है। जो भी केंद्र और प्रदेश सरकार की जो योजनाएं हैं, एक योजना बता दें कि जिसमें ये लिखा हो कि इस योजना का लाभ मुसलमानों को मत देना, कहीं है?